नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Pathfinder Study Point में। हम लोग भारतीय कृषि पढ़ रहे थे, तो कृषि के हम लोगों ने बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट जो है देखे एग्जाम के दृष्टि से पार्ट वन में। तो उसी कंटिन्यूएशन में हम पार्ट टू में आज जो अन्य महत्वपूर्ण चीज़ें हैं उनके बारे में देखेंगे। खासकर जो है जो भारतीय कृषि से रिलेटेड संस्थान है, रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है, वो कहाँ स्थित हैं, उनसे एक प्रश्न जरूर एग्जाम में बनता है। आपने अगर पेपर्स देखे हो प्रीवियस ईयर के तो आपने देखा होगा कि ये बार-बार पूछा जाता है। Central potato research institute, central tomato research institute, central tobacco research institute, इस तरह के प्रश्न जो है बार-बार रिपीट होके आते हैं। तो थोड़ा सा तथ्यात्मक जरूर है आज का लेक्चर, लेकिन ये जरूर है कि इनसे चीज़ें आती हैं, इसलिए आपको धैर्यपूर्वक देखना है और चीज़ों को याद करने की कोशिश करनी है। तो चलिए आज स्टार्ट करते हैं। तो कल के लेक्चर में जो हम लोग फसलों के रोग पढ़ रहे थे तो उसमें एक स्लाइड रह गई थी जो मैं नहीं बता पाया था, मैंने ध्यान नहीं दिया था। तो सबसे पहले हम उसी स्लाइड को देख लेते हैं आज जो है। तो इसमें ये भी रोग जो है फसलों के बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। इन किस कारण से होते हैं ये थोड़ा हाई क्वेश्चन है, आ सकते हैं, लेकिन सम-, सामान्यतया नहीं आते हैं। तो ज़्यादा किस विषाणु या किस जीवाणु से हो रहे हैं इस पे हमको ज़्यादा ध्यान नहीं देना है, क्योंकि आप इन चीज़ों को इतना ज़्यादा लर्न भी नहीं कर पाएंगे। तो जो मुख्यतः क्वेश्चन आते हैं वो कौन से रोग आते हैं, तो कपास में उखठा होता है, उखठा को हम इंग्लिश में विल्ट भी कहते हैं, W I L T wilt. मूल गांठ या रूट not English में याद रखेंगे, ज़्यादा आसानी से याद होगा। और बी ब्लाइट यानी बैक्टीरियल ब्लाइट या बैक्टीरियल आर्म, तो ये तीन तरह के रोग, रोग होते हैं जो कपास में होते हैं। गन्ने का सबसे इंपॉर्टेंट रोग ये red rot of sugar cane बहुत पूछा जाता है, कई बार पूछा गया है। बाकी उसके अलावा रेड स्ट्रिप भी होता है, स्मट होता है जिसको कंड कहते हैं, और उकठा रोग यानी विल्ट ये गन्ने में भी होता है। तो गन्ने में दो जरूर याद रखिएगा। अगर आपने कोई, अ, खराब गन्ना या जिसको हम बीमार गन्ना कह सकते हैं वो देखा हो तो उसमें क्या होता है, गन्ने की पूरी लेंथ जो होती है उनमें बीच में जो है लाल रंग की जो है एक स्ट्रिप आ जाती है, बिल्कुल ब्लड रेड जैसी दिखती है। तो वो आती है लाल धारी, जो ये लिखा हुआ है रेड स्ट्रिप या रेड रॉड जिसे कहते हैं, जिसका जो है कास्टिव एजेंट कौन सा है, कोलियोट्रा-, कोलिकोट्राइटम फॉल्काइटम है। तो इसकी वजह से इसको लाल सड़न या रेड रॉड कहते हैं। ये गन्ना खराब होने की पहचान होती है। फिर तंबाकू से सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला कौन सा है, तो टोबैको मोज़ेक, जिसके नाम पर टीएमवी वायरस रखा गया है। तो टीएमवी वायरस का जो खोज भी तंबाकू में ही हुई थी, तंबाकू के पत्ती से सैंपल लिया गया था। तो कोढ़ हो गया या जिसको मोज़ेक कहते हैं, लीफ कर्ल, डैम्पिंग ऑफ और एंथ्रोसोनोस, तो ये जो है तंबाकू के रोग हो गए। आलू में सबसे ज़्यादा पूछा जाता है लेट ब्लाइट और अर्ली ब्लाइट।
बहुत ज़्यादा बार पूछा गया है ये। इसको हिंदी में पछेता झुलसा, अगेता झुलसा, ये तो मुझे तो याद नहीं होता, आप याद हो जाए तो अच्छी बात है। इंग्लिश में ही याद रख लीजिए, late blight, early blight, leaf curl और मोजैक, ये इसमें भी होता है। तो यहाँ पर हमारे रोग कंप्लीट हो जाते हैं। अब हम आते हैं इंस्टीट्यूशंस पे, जो मैंने बात की थी, जो सबसे ज़्यादा कृषि से अगर कोई सवाल आते हैं तो इंस्टीट्यूशंस पे आते हैं। इनके फुल फॉर्म, इनका जो है स्थिति के बारे में ज़्यादा था, कहाँ स्थित है, तो National Academy for Agriculture Research Management. देखिए इनमें शब्दों में थोड़ा सा अंतर होता है और इसलिए इनमें बहुत ही बारीकी से हमको चीज़ें याद रखनी होंगी। National Academy for Agriculture Research Management ये हैदराबाद आंध्र प्रदेश में है। फिर National Bureau of Animal Animal Genetic Resources Karnal Haryana में है, जहाँ पे मैं टिक कर रहा हूँ ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको आप ध्यान रखिएगा, इनको ज़रूर आपको याद रखना है। National Bio Fertilizer Development Centre Ghaziabad में, चूंकि यूपी से रिलेटेड है, यूपी का कोई भी इंस्टीट्यूट हो वो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। National Bureau of Fish Genetic Resources ये भी इलाहाबाद में है, उत्तर प्रदेश इलाहाबाद का। National Bureau of Plant Genetic Resources New Delhi में है। नेशनल बॉटनिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट जिसको हम एनबीआरआई कहते हैं, बहुत फेमस इंस्टीट्यूट है लखनऊ का, उत्तर प्रदेश का, कम से कम दसियों बार दसियों बार ये पूछा गया है। National Bureau of Soil Survey and Land Using Planning, soil से रिलेटेड अभी आपको और मिलेंगे, तो soil survey and land use planning इसका नाम है, इसको इस तरह से याद रखिएगा, नागपुर महाराष्ट्र में है। फिर National Centre of Agriculture Economics and Policy Research ये नई दिल्ली में है। नेशनल डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट बिल्कुल हॉट है ये, समझ लीजिए एग्जाम के लिए बहुत बार पूछा गया है, अभी रिसेंटली कई पेपरों में आ चुका है, करनाल हरियाणा में है। और हरियाणा में ही दूसरा एक इंस्टीट्यूट है National Institute of Animal Genetics. अब देखिए इसमें रिसर्च नहीं है, ऊपर वाले में एनिमल रिसर्च है, तो थोड़ा थोड़ा अंतर होता है इनके इंस्टीट्यूशंस के नाम में। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूट्रिशन है हैदराबाद में है। National Institute of Rural Development ये भी हैदराबाद में है। National Research of Agro Forestry Jhansi में है। अच्छा तरीका याद करने का ये है कि जैसे हैदराबाद में आपको कम से कम दस इंस्टीट्यूट मिलेंगे, लखनऊ में कम से कम पाँच सात इंस्टीट्यूट मिलेंगे, करनाल में कम से कम चार पांच इंस्टीट्यूट हैं, तो इस तरह से उनको एक साथ लिख के आप उनको आसानी से याद कर सकते हैं। फिर National Research Centre for Camel ये बीकानेर राजस्थान में है। इसमें स्टेट के नाम के साथ साथ आपको डिस्ट्रिक्ट का नाम याद रखना भी जरूरी है। कई बार जो है स्टेट का नाम ना देके सीधे डिस्ट्रिक्ट का नाम दे देता है। National research centre for citrus, यानी जो सिट्रस वाले पौधे होते हैं, जो नींबू वर्गीय फल होते हैं, जो नागपुर में आप जानते हैं कि संतरे, संतरे का जो है सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है, तो national research institute centre for ये सिट्रस जो है नागपुर में है। फिर national research centre for cashew nut या काजू जिसको कहते हैं, ये पुत्तूर में है। अब जरूरी नहीं कि यहाँ पर कर्नाटक ही दिया हो एग्जाम्पल में, सॉरी आपके ऑप्शन में पुत्तूर भी केवल दिया हो सकता है, तो आपको पुत्तूर भी याद रखना है और कर्नाटक भी याद रखना है। National research centre on cold water fisheries, ये नैनीताल में है जो उत्तरांचल में पड़ता है। National research centre on equines, ये हिसार नामक स्थान है हरियाणा में, वहाँ पर है। फिर ग्राउंडनट का जो इंस्टीट्यूट है मूंगफली के लिए, वो जूनागढ़ गुजरात में है। National research centre for meat आपके यूपी का है, इज्जत नगर, इज्जत नगर कहाँ पड़ता है? बरेली डिस्ट्रिक्ट में। National centre for mushroom research, ये सोलन हिमाचल प्रदेश में है, आ चुका है एक बार। और अगला वाला तो बहुत बार पूछा गया, national research centre on plant biotechnology New Delhi में। स्थापना से ज़्यादा मतलब नहीं है, स्थापना कब हुई, ये इस तरह के क्वेश्चन बहुत ही रेयर आते हैं, खासकर UPPSC में जो है नहीं आते हैं। National research centre for sorghum, तो सॉर्घम आप जानते हैं एक तरह की साख होती है, ये जो है हैदराबाद में इसका है। फिर national research centre for arid horticulture, देखिए ये बुक में भी जो है हाईलाइट किया गया है जो प्रीवियस ईयर पूछे गए हैं, तो जो ये ब्लैक कलर से हाईलाइटेड हैं, ये अपने आप इसको समझ जाइए कि बहुत इंपॉर्टेंट है। बीकानेर राजस्थान में है। फिर केले के लिए यानी national research centre for banana, ये तिरुचिरापल्ली महाराष्ट्र में है। इसी प्रकार जो है ग्रेप्स या अंगूर का जो रिसर्च सेंटर है वो पुणे में है। फिर national research centre for integrated pest management, ये है I A R I New Delhi. National research for medicinal and aromatic plants, ये आनंद जो है गुजरात में है। अब थोड़ा सा यहाँ पे देखिए डिफरेंस है, ये क्या है, N C R N R C map है, और कहीं का सी मैप आ जाए C I M A P तो वो लखनऊ में है, वो अभी आगे आएगा, आप देखिएगा उसको। फिर बात करते हैं national research centre for oil palm, तो ये इलुरु नामक स्थान है आंध्र प्रदेश में। Research centre for onion and garlic यानी प्याज और लहसुन का जो रिसर्च सेंटर है वो पुणे महाराष्ट्र में। आप ये चीज़ ज़रूर थोड़ा सा एक, ए, मतलब एक ट्रिक कह लीजिए, एक अंदाज़ा कह लीजिए कि जिन जहाँ पर जो चीज़ें ज़्यादा मतलब बहुतायत में पाई जाती हैं उनके रिसर्च सेंटर उन्हीं स्थानों पे आपको मिलेंगे। जैसे प्याज और ग-, अ, अ, लहसुन के लिए आप जानते हैं महाराष्ट्र जो है वो भी पुणे जो है बहुत फेमस है, तो वहाँ पर जो है इसका सेंटर, रिसर्च सेंटर है। फिर नेशनल रिसर्च सेंटर पर आर्किड, आर्किड जो एक प्लांट होता है ये गंगटोक सिक्किम में जो है इसका मुख्य सेंटर है। रेप सीड एंड मस्टर्ड जो सरसों और रेप सीड का है ये भरतपुर राजस्थान है, क्योंकि आप जानते हैं कि मस्टर्ड और इसकी खेती में जो है राजस्थान बहुत ही आगे है। National research centre for water technology ये भुवनेश्वर उड़ीसा में है। National research centre on mithun ये झरना पानी नागालैंड में है। National research centre on meat and meat product, अब ये मीट जो वाला जो था कहाँ पर था, अपने इज्जत नगर बरेली में था, लेकिन यहाँ पर क्या है मीट एंड मीट प्रोडक्ट इसमें जुड़ गया, तो ये कहाँ पर है, हैदराबाद आंध्र प्रदेश में। फिर national research centre for soybean Indore Madhya Pradesh में है। National research for weed science, फिर आ, आपका आ गया, बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है, ये जबलपुर में है मध्य प्रदेश में। नेशनल शुगर इंस्टीट्यूट कानपुर में है और national sugar research institute Lucknow में है, अभी आगे आएगा वो भी। फिर national research centre on yak, yak जो है एक जानवर जो होता है, तो ये है डिराग वेस्ट का जो भाग है अरुणाचल प्रदेश जो है, क्योंकि जो याक है ये पहाड़ी इलाकों में ही मिलते हैं। National research centre for women in agriculture, तो ये भुवनेश्वर उड़ीसा में है। National institute for research on jute and applied fibre technology, तो जूट आप जानते हैं पश्चिम बंगाल का जो सबसे ज़्यादा सर्वाधिक प्रोडक्ट होता है, तो इसका रिसर्च सेंटर जो है कोलकाता में है। इसी प्रकार बात करते हैं central agriculture research institute C A R I, तो ये है पोर्ट ब्लेयर अंडमान निकोबार में। सेंट्रल एवियन रिसर्च इंस्टीट्यूट, तो ये है इज्जत नगर बरेली में, जो उत्तर प्रदेश में स्थित है। Central arid zone research institute बहुत बार पूछा गया है, जोधपुर में है। Central food technology research institute Mysore में है, कर्नाटक में। Central institute of agriculture engineering आ गया, ये भोपाल में है। और central institute of fresh water agriculture ये जो है चेन्नई तमिलनाडु में, क्योंकि ये समुद्री रिलेटेड है, एक्वाकल्चर है। Central inland capture fisheries institute बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बैरकपुर पश्चिम बंगाल में ये है। और central institute for cotton research बहुत बार पूछा गया है, ये भी नागपुर में है, ये महाराष्ट्र में। फिर central institute of fresh water aquaculture, तो जो फ्रेश वाटर के एक्वाकल्चर किया जाता है वो है भुवनेश्वर में। Central institute of fisheries education, मतलब फिशरीज से संबंधित मत्स्य पालन संबंधी पढ़ाई का इंस्टीट्यूट है, ये मुंबई में है। Central institute of fisheries technology, अब देखिए थोड़ा सा शब्दों का हेरफेर है, यहाँ क्या फिशरीज एजुकेशन है, यहाँ फिशरीज टेक्नोलॉजी है, तो ये कहाँ पर है, कोचीन जो केरला में है। Central institute for sub tropical horticulture, कम से कम दस बार आज तक पूछा गया है, ये ये लखनऊ में स्थित है।
Central Institute of Medicine and Aromatic Plant, जिसकी मैं बात कर रहा था, जिसको कहते हैं सीमैप के नाम से फेमस है, केंद्रीय सुगंध पौधा रिसर्च करके इसका पूरा हिंदी में नाम है, तो ये लखनऊ में है। Central Institute of Post Harvesting Engineering, ये लुधियाना में है। Central Institute for Research on Buffaloes, यानी ये जो भैंस प्रजाति है उस पर रिसर्च का, ये हिसार हरियाणा में है। Central Institute of Cotton Technology, cotton research अलग था, कॉटन टेक्नोलॉजी अलग है, तो ये मुंबई में है। <clears throat> Central Institute for Research on Goats अभी जल्दी में आया था, ये मखदूम उत्तर प्रदेश में है। Central Marine Fisheries Research Institute Kochi Kerala में है। Central Plantation Crop Research Institute कास, कासरगोड में है। आप अगर सब नहीं याद कर सकते तो इसमें जो हाईलाइटेड है आपको कम से कम उतने ज़रूर याद होने चाहिए, क्योंकि वो बार बार रिपीट होके आते हैं। सेंट्रल पोटैटो रिसर्च इंस्टीट्यूट बहुत बार आया है, शिमला में है पोटैटो रिसर्च, आलू अनुसंधान के लिए। फिर सेंट्रल पोटैटो रिसर्च स्टेशन, आप देखिए यहीं पर अंतर होता है, और ये एक बार क्वेश्चन फंसा था UPPSC का ही, शायद PCS pre का एग्जाम था उसमें पूछा गया था, मेंस के एग्जाम में आया था जीएस में। तो सेंट्रल पोटैटो रिसर्च स्टेशन शब्द इसमें जुड़ा है, और सब लोगों ने क्या किया था, इसमें शिमला जो है लगा दिया था, लेकिन ये बाद में जो है लोगों को पता चला कि मोदीपुरम मेर, जो मेरठ में, ये उत्तर प्रदेश में स्थित है। Central Research Institute for Dryland Agriculture, ये हैदराबाद में है। Central Institute for Jute and Allied Fibres, इसी से मिलता जुलता ये बैरकपुर पश्चिम बंगाल, वो कोलकाता में था। Central Rice Research Institute Cuttack Orissa, बहुत बार पूछा गया है। जितने भी ब्लैक रंग से हाईलाइटेड हैं ये समझ लीजिए कई कई बार आए हैं पेपर में। Central Soil Salinity Research Institute, ये करनाल हरियाणा में है। Central Soil and Water Conservation Research and Training Institute Dehradun में। Central Sheep and Wool Research Institute Ambikanagar Rajasthan में है। ट्यूबर क्रॉप्स, ट्यूबर क्रॉप्स आप जानते हैं, जैसे सलजम हुई, आपका आलू हुआ, इस तरह की जो ट्यूबर वाले क्रॉप्स होती है उनका रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर है? तिरुवंत तिरुवनंतपुरम केरला में। सेंट्रल टोबैको रिसर्च इंस्टीट्यूट बहुत बार पूछा गया आज तक, राजमुंदरी आंध्र प्रदेश में। ये जो प्लेस दिया रहता है ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, स्टेट तो बात की बात है, क्योंकि ज़्यादातर जो है क्या होता है, जो उसके जो एग्जैक्ट प्लेस है उसके नाम से पूछ लिया जाता है। Central Institute for Temperate Horticulture ये श्रीनगर में है। Central Plantation Crop Research Institute Kasaragod Kerala में है।
आगे कुछ और देखते हैं। Institute of animal husbandry and veterinary biologicals, ये कहाँ पर है? ये आंध्र प्रदेश में है। Indian agriculture research institute IARI, ये सबसे जो है सबका मदर इंस्टीट्यूट है समझ लीजिए, इसी के अंदर सब आते हैं। तो ये नई दिल्ली में अब स्थित है। 1945 से पूर्व जो है इसकी स्थापना जो हुई थी वो पूसा बिहार में हुई थी, तब तक वो वहीं पर था। Indian agriculture statistics research institute New Delhi में है। आईसीआर कॉम्प्लेक्स फॉर गोवा, मतलब गो, गोवा में जो आईसीआर का एक कॉम्प्लेक्स है, आईसीआर के एक्चुअल में कॉम्प्लेक्स कई रीजन्स में है। तो आईसीआर के जो कॉम्प्लेक्स एक गोवा में है, फिर इसका एक आईसीआर का ही कॉम्प्लेक्स है for north east eastern hill regions, यानी नॉर्थ ईस्ट के लिए, तो ये बारापानी नामक स्थान है मेघालय में है। Institute of forest genetic and tree breeding Shillong Coimbatore में है। Indian grassland research and fodder research जो है ये झांसी में है, बहुत इंपॉर्टेंट है। चारा रिसर्च, चारा अनुसंधान केंद्र के नाम से इसको जानते हैं। इंडियन ग्रेन स्टोरेज इंस्टीट्यूट ये हापुड़ में है, उत्तर प्रदेश में। Indian institute of forest management Bhopal में है। Indian institute of horticulture research Hesaraghatta में है। Indian institute of pulse research ये कानपुर में है। ये जितने भी यूपी के हैं बहुत बहुत बार पूछे गए हैं, बार बार पूछे गए। फिर Indian institute of sugar cane research जो मैंने बताया था वो लखनऊ में है, और अगर Indian institute of sugar केवल आता है तो कानपुर वाला होता है। इंडियन लाख लाख रिसर्च इंस्टीट्यूट ये रांची में है। Institute of studies on agriculture and rural development Dharwad Karnataka में है। तो एक यहाँ पर नोटेबल पॉइंट ये है कि जैसे ये दिया हुआ Indian institute of forest management, इसमें मैनेजमेंट शब्द जुड़ा हुआ है तो ये तो भोपाल में हो गया। अगर एफआरआई पूछ लिया जाए फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट तो कहाँ पर है वो? है, सॉरी देहरादून में है वो। फिर बात करते हैं इंडियन वेटरनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट, ये आपका इज्जत नगर बरेली में है। तो इस तरह से आपने देख लिया कम से कम चार इंस्टीट्यूशंस कहाँ पर हैं, इज्जत नगर बरेली में है, जो सभी बहुत बार पूछे गए हैं। Institute of wood science and technology Bangalore में है। Jute technological research institute Kolkata Paschim Bengal. Sugar cane breeding institute, अब शुगर केन में तीसरा इंस्टीट्यूट हो गया। मैंने जो अपने जीएस वाले नोट्स थे उसमें भी आप लोगों को बताया था, शुगर केन के तीनों इंस्टीट्यूट को एक साथ लिखा था। तो ये जो शुगर केन ब्रीडिंग इंस्टीट्यूट अगर आ जाता है तो ये कोयम्बटूर में है, जो तमिलनाडु में है। विवेकानंद पर, पर्वतीय कृषि अनुसंधान अनुसंधानशाला अल्मोड़ा उत्तराखंड में है। Water technology centre for eastern region Bhubaneswar Orissa में है। Indian institute of spice research, मसालों पर जो अनुसंधान होता है वो कहाँ होता है? मसाले आप जानते हैं केरला में ज़्यादा होते हैं, तो कालीकट केरल में है ये। Indian institute of Vegetable research again very important for, क्योंकि UP Special में आता है, Varanasi. Indian Institute of Soil Sciences Bhopal Madhya Pradesh. Soil पे ये तीसरा इंस्टीट्यूट है जो भोपाल में है, मध्य प्रदेश में है। तो इस प्रकार से इंस्टीट्यूट हम लोग देखे। अब हम लोग देखते हैं कुछ फसलें और किस्में जो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है आपके एग्ज़ाम के लिए। इसको ऐसे ही रट लीजिएगा, कोई भी इसमें से कहीं से पूछा जा सकता है। गेहूं में सोनालिका, गिरिजा, प्रताप, शैलजा, अर्जुन, मुक्ता, सुजाता, जनक सेरा, जयराज, यूपी 378 और यूपी 262 गेहूं की प्रजातियां हो गई। धान की बात करें तो I R आठ, I R twenty four, Jayanti, Sona, Jaya, Krishna, Vijaya, Padma, Bala, Saraswati, Saket तीन, साकेत चार, जगन्नाथ, जागृति, पंकज, मसूरी। आप लोग ये भी थोड़ा सा क्वेरी कभी कभी मन में आपके आती होगी कि ये जो नाम रखे जाते हैं वो किस तरह से रखे जाते हैं। तो मैं थोड़े दिन मुझे भी मौका मिला है कि एक साइंस जो है, क्योंकि मैं एमएससी बॉटनी से हूँ और मेरा जो है एक प्रोजेक्ट था तीन महीने का, मैंने कंप्लीट किया था एक लखनऊ के एक जाने माने इंस्टीट्यूट में। तो होता ये है, जो साइंटिस्ट होते हैं, जो रिसर्च करते हैं, जो नई वैरायटी निकालते हैं, वो अपने परिवारजनों के नाम पर उसका नाम रख देते हैं और उनको पूरा अधिकार होता है उसका। तो जैसे ये सोना, जया, कृष्णा, विजया, पद्मा, ये सब कोई ना कोई परिवार में अगर पत्नी है, बच्चे हैं, बेटी है, उनके नाम पे लोग रख देते हैं। खैर ये चीज़ें बाहर नहीं आती हैं, लेकिन एक मुझे मन में आ गया तो मैंने आपको बता दिया। फिर आलू का कुफरी, तो आलू में आप एक चीज़ याद रखिएगा, इसको ट्रिक समझ लीजिए या कुछ समझ लीजिए। कुफरी कहाँ पर है? कुफरी नामक स्थान है सोलन हिमाचल प्रदेश में, जहाँ पर पोटैटो रिसर्च इंस्टीट्यूट है। तो इसी के कारण अगर कुफरी नाम से कोई वैरायटी आपके सामने आ जाती है तो आप बिल्कुल सीधा सीधा समझ लीजिएगा कि कुफरी आलू की ही कोई वैरायटी होगी। कुफरी अलंकार, कुफरी चमत्कार, कुफरी बहार, कुफरी सिंदूरी, कुफरी ज्योति, ये सब आलू की हैं। कुफरी नाम आपको पकड़ के रखना है, कुफरी याद आ जाएगा तो आपको आलू याद आ जाएगा। काफ़ी की variety old chiefs, Coorg, Kents, S two twenty eight, गन्ना V O forty three, V O forty seven, V O forty nine, V O sixty five. फिर इसी तरह कपास की बात करें तो श्यामली, लोहित, अंजलि, बीकानेरी, सुजाता और सुविन। मूंगफली में अर्लीनेर, ज्योति, जूनागढ़, चंद्रा, कौशल। ये सब वास्तव में थोड़ा टफ है याद करना, लेकिन दो तीन बार आप अगर इसको देखेंगे तो रिवाइज करेंगे तो कुछ तो आपको इतना याद हो जाएगा कि आप एग्ज़ाम में सही टिक करने की स्थिति में आ जाएंगे। सरसों की वरुणा, सेसर, प्रकाश, क्रांति, लाहा, दुर्गामणि, संगम, सुफला। सोयाबीन की कुछ वैरायटीज़ हैं, हार्डली, क्लार्क 63, पंजाब, अंकुर, वैग, अलंकार और शिलाजीत। अरहर में प्रभात, शारदा, मुक्ता। मटर में Rachna, Swarnarekha, B N L one, Arkel, Vinivile, Jawahar मटर। देखिए इधर का जो सरसों, सोयाबीन, अरहर, मटर और ये ज्वार है, इनसे क्वेश्चन कम आते हैं। आ, जो क्वेश्चन आते हैं गेहूं से, धान से, आलू से और कपास, ये सब जो है ज़्यादा पूछे जाते हैं। फिर भी कौन सा क्वेश्चन कहाँ से आ जाएगा इसका कोई पता नहीं है। तो चना की हम देख लेते हैं, गौरव, अजय, अतुल, पूसा 208, पूसा 209, पंतजी 104 और आर एस इलेवन। मक्का की प्रजातियां Ganga, Ganga three, Ganga five, Ranjit, Deccan, Himalaya one two three, Vikram, Kisan, Sona, Vijay, protein, Ambar, Shweta, Tarun, Naveen. ज्वार क्या होता है? C H S one, C H S three, C H S nine, C S one, C S V three और स्वर्ण। तो ज्वार में आपको एक चीज़ समझ में आ गई होगी कि अगर सी एच एस हो या सी एस वी हो तो वो ज्वार से रिलेटेड वैरायटी है। फिर फसलों की उत्पत्ति पूछ ली जाती है कि कहाँ का नेटिव है, क्योंकि कोई फसल का जो है मूल स्थान उत्पत्ति का क्या है वो पता होना चाहिए, और ये आता भी एग्जाम में। तो गेहूं की जो उत्पत्ति हुई थी उत्तर पश्चिम एशिया में मानी जाती है, ज्वार अफ्रीका में, चना उत्तर पश्चिम एशिया में, चावल दक्षिण पूर्व एशिया में, बरसीम मिस्र में, तंबाकू इंपॉर्टेंट है मैक्सिको में, गेहूं भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है आ चुका है, चावल के बारे में भी क्वेश्चन आ चुका है। फिर आ, मसूर एशिया माइनर, जौ जो है अपसीनिया, मटर एशिया माइनर, तोरिया जो होती है ये भारत, चीन, यूरोप, तो भारत में जिनका नेटिव है उसको जरूर याद रखिएगा। आलू चिली की नेटिव है, चुकंदर यूनान से आया था, मक्का मैक्सिको बहुत बार पूछा गया है, मक्का, मक्का जरूर याद रखिएगा। बाजरा अफ्रीका का है, भिंडी भारत में पैदा हुई थी, लाल मिर्च ब्राज़ील से आई थी, मूली जो है चीन की है, लौकी भारत की है, फूल गोभी इटली से है, पपीता अमेरिका में उत्पत्ति है, लीची जो है चीन और भारत दोनों में उत्पत्ति मानी जाती है, अमरूद अमेरिकन ओरिजिन का है, फिर सिट्रस या साइट्रस उत्तर पश्चिमी भारत का है, केला इंडो चाइना है, पूछा गया है ये, इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिए इसको। गन्ना भी पूछा गया है, गन्ना भारत में उत्पत्ति मानी जाती है, जूट भी भारत में उत्पत्ति मानी जाती है, तिल और लोबिया ये दोनों कहाँ का है, अफ्रीका का है। फिर मूंग की बात करें तो मूंग की उत्पत्ति भारत में है, सोयाबीन चीन में उत्पत्ति मानी जाती है, उड़द और अरहर जो दोनों दालें हैं ये भारत की उत्पत्ति मानी जाती है और मूंगफली ब्राज़ील में मानी जाती है। तो कम से कम जितने मैंने आपको हाईलाइट कर दिए और ख़ासकर इंडिया वाले, ये आपको याद रखना बहुत ही आवश्यक है। फिर और देखते हैं, कपास क्वेश्चन आ चुका है, कपास भारत में उत्पत्ति मानी जाती है, सनई ब्राज़ील में, आंवला, बेर, कटहल और आम ये चारों भारत की उत्पत्ति हैं, भारत में उत्पन्न हुए प्रजाति वो हैं। अंगूर आर्मेनिया, बैगन भी भारत की ही है उत्पत्ति, सेब कैस्पियन सागर के किनारे के इलाकों का है, प्याज एशिया उत्पत्ति मानी जाती है, कद्दू अमेरिकन है, शकरकंद अमेरिका और टमाटर दक्षिण अफ्रीका, ये टमाटर भी पूछा जा चुका है। तो इस तरह से फसलों इसके बारे में ये भी पूछ लिया जाता है कि इनकी जो है उत्पत्ति स्थल या इसका नेटिव प्लेस कौन सा है। अब हम सीधे-सीधे कुछ फैक्ट्स पे आते हैं कि जो इम्पोर्टेंट हैं, प्रीवियस ईयर में भी पूछे जा चुके हैं। तो भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान कानपुर में पहले बता चुके। भारत में प्रथम कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना कहाँ हुई थी? तो पंतनगर जो यूके यानी उत्तराखंड में है, वहाँ पर पहले कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी। केंद्रीय धान अनुसंधान संस्थान कड़क उड़ी, कटक उड़ीसा। भारतीय लाख अनुसंधान संस्थान रांची में, अभी पीछे हम लोगों ने। राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र भरतपुर राजस्थान। केंद्रीय भेड़ एवं ऊन अनुसंधान संस्थान अंबिका नगर गुजरात। प्रयोगशाला से खेत तक जो कार्यक्रम एक चलाया गया था भारत सरकार द्वारा, ये कब स्टार्ट किया गया था? 1979 में। फिर इसी तरह से सुमेलन हमको देखना है कि राष्ट्रीय जैव उर्वरक विकास केंद्र कहाँ पर है? गाजियाबाद में। ये सब बहुत बार आए हुए क्वेश्चन है, उन्हीं को मैंने लिया है। राष्ट्रीय कृषि विपणन संस्थान जयपुर में है। राष्ट्रीय पौध संरक्षण प्रशिक्षण संस्थान हैदराबाद में है। National bureau of soil survey and land use planning Nagpur में है, अभी पीछे मैं बता चुका हूँ उसमें। फिर राष्ट्रीय खरपतवार विज्ञान अनुसंधान केंद्र जबलपुर में है, जिसका नाम था national weed research institute, Jabalpur Madhya Pradesh में है ये। राष्ट्रीय ग्रामीण संस्थान यानी ग्रामीण जो है हैदराबाद में है। केंद्रीय विश्वविद्यालय किस राज्य में स्थित है? तो ये कोई पूरा क्वेश्चन रहा होगा जिसमें मणिपुर उसका आंसर रहा होगा। Indian Institute of Foreign Management, forest foreign management ये है भोपाल में। Central arid zone research institute बहुत इंपॉर्टेंट है, जोधपुर में है। नेशनल शुगर इंस्टीट्यूट कानपुर कानपुर में है। International crop research institute for the semi arid tropics, ये इंटरनेशनल जो है सेंटर है हैदराबाद में।
भारतीय किसान यूनियन की स्थापना किस वर्ष हुई थी? 1985 में। सीलाघर मृदा विज्ञान संस्थान इलाहाबाद में है, कम से कम UP Special में तीन चार बार पूछा जा चुका है। किसान दिवस कब मनाया जाता है? तेईस दिसंबर को मनाया जाता है। फिर देश में बोर्ड हैं कुछ, कॉफ़ी बोर्ड बेंगलोर में, ये सुमेलन में आया था, दो बार आ चुका है ये। कॉफ़ी बोर्ड बेंगलोर में है, रबड़ बोर्ड कोट्टायम में है, चाय बोर्ड कोलकाता में है और तंबाकू बोर्ड गुंटूर में है। फिर भारतीय मसाला अनुसंधान केंद्र केरल में है, कालीकट नामक स्थान पे। गांव में स्वयं सहायता समूह बनाया जा सकता है, कैसे? सदस्यों के स्वयं सहायता हेतु। किस तरह? केंद्रीय उपोष्ण बागवानी संस्थान लखनऊ में स्थित है, जो सब ट्रॉपिकल हार्ट रिसर्च था। सस्य वानिकी का राष्ट्रीय शोध संस्थान झांसी में है। फिर सरदार वल्लभ भाई पटेल कृषि विद्यालय कहाँ पर है? मेरठ में स्थित है। तो मित्रों, आज के लिए इतना पर्याप्त है। नेक्स्ट वीडियो में हम सीधे-सीधे वो फैक्ट देखेंगे जो एग्जाम में पूछे गए हैं, यानी हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को सीधे-सीधे लेंगे, तो उसका आपको इंतज़ार करना पड़ेगा। एक कल मैं उसको फाइनल कर दूंगा, बना दूंगा। तो आज के लिए इतना ही। आप में से जो चैनल पर नए हैं, पहले पहली बार हमारा चैनल देख रहे हैं, नए व्यूअर हैं, तो आपसे अनुरोध है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों के बीच भी, भी चैनल के लिंक को शेयर करते रहिए, वीडियोस को शेयर करते रहिए, जिससे अधिक से अधिक लोग चैनल से जुड़ सकें और आपको आसानी से नोटिफिकेशन भी मिल सके। नमस्कार, धन्यवाद। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।